I welcome you all to Awakening Classes. आज का हमारा लेक्चर रहेगा MCQs on transportation and communication. जैसा कि मैंने आपको पहले भी बोला है कि ये एक सिर्फ एमसीक्यू सेशन नहीं होता है, यहाँ पर आपको बहुत सी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी जाती है जो कि आपको हेल्प करती है फॉर क्रैकिंग your exam. तो बिना टाइम वेस्ट करे लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। The very first question is Bandhan Express and Maitri Express run between India and which other country. ये जो बंधन एक्सप्रेस और मैत्री एक्सप्रेस है ये इंडिया और किस कंट्री के बीच में मूव करती है, रन करती है, हमें ये बताना है, ठीक है। Is it Nepal, Sri Lanka, Bangladesh या म्यांमार? तो किसके बीच फ्लो करती है ये? इंडिया और बांग्लादेश के बीच में मैत्री एक्सप्रेस और बंधन एक्सप्रेस जो है वो मूव करती है। तो ये रेल्स हैं, रेलवे का पार्ट है, तो आपको इंडियन रेलवे के बारे में कुछ चीजें पता होनी चाहिए। देखो इंडिया में जो पहली ट्रेन है वो मूव हुई थी सिक्सटीन अप्रैल, 16 अप्रैल 1853 में, ठीक है, 16 अप्रैल 1853 में पहली पैसेंजर ट्रेन थी। और ये कहाँ से कहाँ के बीच में थी? मुंबई से थाने के बीच में। तो ये आपने याद रखना है, ठीक है। ये सिंपल क्वेश्चन है, आप सबको पता ही होगा, मुंबई से थाने के बीच में। बट पहली इलेक्ट्रिकल ट्रेन की अगर हम बात करें, इंडिया में पहली इलेक्ट्रिकल ट्रेन है वो कब मूव करी थी? 1925 में। कब मूव करी थी? 1925 में, आपने याद रखना है। और ये कहाँ से कहाँ के बीच में मूव हुई थी? मुंबई से, यहाँ पर भी मुंबई है, मुंबई से कोरला हार्बर के बीच में, कोरला हार्बर के बीच में। तो ये आपने याद रखना। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग is कि जो रेलवेज हैं इंडिया में, जितना भी रेलवेज हैं उसका काम कौन देखता है? Indian railway board. कौन देखता है? Indian railway board. तो इंडियन रेलवे बोर्ड इस्टेब्लिश कब हुआ था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इंडिया में जो रेलवे बोर्ड है वो इस्टेब्लिश हुआ था, रेलवे बोर्ड कब इस्टेब्लिश हुआ था? 1905 में, मार्च में, ठीक है, मार्च 1905। तो ये कुछ रेलवे के रिलेटेड चीजें हैं। आगे आगे नए क्वेश्चन आएंगे तो उनमें भी हम रेलवे रिलेटेड बहुत सारी चीजें, जैसे उनके हेडक्वार्टर हैं रेलवे के, वो सब भी कवर करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। पेक्योंग एयरपोर्ट, पेक्योंग एयरपोर्ट एक इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है, हमें बताना है कि कहां पर लोकेटेड है, सिक्किम में, असम में, अरुणाचल प्रदेश में या नागालैंड में। तो कहां पर ये लोकेटेड है? सिक्किम में। पेक्योंग एयरपोर्ट कहां पर है? सिक्किम में। अगर हम इसकी बात करें तो ये पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है। फर्स्ट कौन सा एयरपोर्ट है? ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है ऑफ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन। कहाँ का? नॉर्थ ईस्टर्न रीजन, इंडिया का नहीं। इंडिया का जो पहला है that is, हम देखेंगे राजीव गांधी एयरपोर्ट है, वो हैदराबाद में है। बट पहला नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का जो ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट है वो कौन सा है? पेक्योंग एयरपोर्ट, और ये कहाँ पर है? सिक्किम में है, ठीक है। अगर हम असम की बात करें तो असम में एक इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, इसका नाम आपको याद रखना है, Gopinath Bordoloi international airport. Gopinath Bordoloi international airport जो है ये कहाँ पर है? असम के गुवाहाटी में, ठीक है। नेक्स्ट अगर अरुणाचल प्रदेश की बात करें, यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट है, आपको इसका नाम याद रखना है, पासीघाट एयरपोर्ट। कौन सा? पासीघाट एयरपोर्ट। और नागालैंड की बात करें तो नागालैंड में दीमापुर है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट आप याद रख सकते हो दीमापुर एयरपोर्ट कहाँ पर है, नागालैंड में। तो मेन क्या था कि पेक्योंग एयरपोर्ट सिक्किम में है, ये पहला ग्रीनफील्ड एयरपोर्ट है नॉर्थ ईस्टर्न रीजन का असम में गोपीनाथ बरदोलिया इंटरनेशनल एयरपोर्ट है, गुवाहाटी में है, तो ये भी आपने याद रखना। देखो आपको एग्जाम में एयरपोर्ट के रिलेटेड क्वेश्चन बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, क्योंकि मैक्सिमम जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो किसी ना किसी के नाम से रिलेटेड है। जैसे आपको पूछा जाता है कि गोपीनाथ बरदोलिया इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है, ठीक है, ये नाम से रिलेटेड है तो इनकी लोकेशन जो है ज्यादातर वो पूछी जाती है। और या अगर किसी एयरपोर्ट की कुछ स्पेशल करेक्टरिस्टिक है, जैसे अगर कोई बड़ा है, लार्जेस्ट है या फर्स्ट ग्रीन फील्ड है, तो ये कुछ क्वालिटीज की वजह से उनके रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Prayagraj Haldia waterway is also known as. Prayagraj Haldia waterway को किस नाम से पुकारते हैं? तो वाटरवे क्या होता है? पानी में चलने वाली, जैसे ट्रांसपोर्टेशन होती है वाटर में। वाटरवेज हमारे दो तरह से होते हैं, एक होता है इनलैंड वाटरवेज, ठीक है, इनलैंड वाटरवेज, और एक होते हैं ओशनिक। ओशनिक में तो पोर्ट्स वगैरह चीजें आ जाती हैं, ये इनलैंड वाटरवे का पार्ट है, ठीक है। हमारी इनलैंड जो टेरिटरी है इंडिया की, उसके अंदर वाटरवे है। इनलैंड वाटरवेज को कौन देखता है, आपको पता होना चाहिए, I W A I. कौन देखता है? I W A I. ये क्या है? Inland waterway authority of India. यही इंडिया के अंदर जितने भी इनलैंड वाटरवेज हैं उन सब की जो मेंटेनेंस है वो देखता है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है आप याद रख सकते हो, नोएडा में है। नोएडा कहाँ पर है? यूपी में, ठीक है, आप ये चीज याद रख सकते हो। तो ये क्वेश्चन में पूछा कि प्रयागराज और हाल्दिया वाटरवे है, इसका क्या नाम है? क्या ये नेशनल वाटरवे वन है, टू है, फोर है, वन है या थ्री है? तो प्रयागराज हाल्दिया वाटरवे कौन सा वाटरवे है? नेशनल वाटरवे वन है, ठीक है। और इसको कब नेशनल वाटरवे डिक्लेयर किया गया था? 1986 में। ये भी आपने याद रखना है, इसको 1986 में वाटरवे डिक्लेयर किया गया था, ठीक है। अगर हम और बाकी साथ जुड़ते वाटरवे को देखें, देखो एक चीज और आप इसके रिलेटेड याद रख सकते हो, ये किस किस रिवर पे है। कई बार ये पूछा जाता है अगर कोई मेजर रिवर में कोई वाटरवे है तो वाटरवे है तो किसी रिवर पे ही होगा, अगर इनलैंड है तो, ठीक है। अगर, अगर हम बात करेंगे इनलैंड की बात हो रही है तो अगर हम ओशन की बात करेंगे तो वो तो ओशन रिलेटेड चीजें आ गई, बट इनलैंड तो किसी रिवर में होगा। तो अगर किसी इंपॉर्टेंट रिवर में है तो वो आपको पता होना चाहिए कि जैसे एग्जाम में पूछ सकता है कि नेशनल वाटरवे वन जो है वो किस रिवर पे है, ठीक है। तो किस रिवर पे है? गंगा रिवर पे है। गंगा की बागा, भागीरथी की अगर हम बात करें, भागीरथी से लेकर हुगली रिवर जो आगे आ जाती है, गंगा की जो ट्रिब्यूटरी है उनके बीच में ये कौन सा वाटरवे है, नेशनल वाटरवे वन। तो आप याद रख सकते हो नेशनल वाटरवे वन किसमें है? गंगा में और हुगली में, ठीक है। गंगा की भागीरथी और हुगली आप ऐसे याद रख सकते हो। अगर हम नेशनल वाटरवे टू की बात करें ना, तो वो कहाँ पर है? वो हमारे ब्रह्मपुत्रा रिवर के ऊपर है। ब्रह्मपुत्रा रिवर में सादिया और धुबरी वाला रीजन, ये कहाँ पर? अरुणाचल असम वाला रीजन आ जाता है। सादिया और धुबरी वाला रीजन यहाँ पर है नेशनल वाटरवे टू, ठीक है। आप ऐसे याद रख सकते हो। और ये किस रिवर पे है? ब्रह्मपुत्रा रिवर में। नेशनल वाटरवे थ्री जो है ना, ये मेनली केरला वाले कोलम रीजन में है, केरला के कोलम रीजन में है नेशनल वाटरवे थ्री आप याद रख सकते हो। और नेशनल वाटरवे फोर जो है ये कृष्णा और कावेरी कृष्णा और गोदावरी रिवर के ऊपर है। ये पुडुचेरी वाला एरिया हो गया या आंध्र प्रदेश में विजयवाड़ा वाला रीजन जो हो गया, यहाँ पर है नेशनल वाटरवे फोर। तो आपने मेनली याद रखना है कि प्रयाग राज हाल्दिया वाटरवे सबसे इंपॉर्टेंट है, इसको नेशनल वाटरवे वन कहते हैं। और ये गंगा की जो भागीरथी और हुगली हैं उनके ऊपर ये एक वाटरवे का आ, काम करता है, ठीक है। और नेशनल वाटरवे टू भी याद रखना, सादिया दुबरी और ब्रह्मपुत्रा रिवर में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं, which among these ports is also known as New Mangalore port. तो कि इनमें से किस पोर्ट को न्यू मैंगलोर पोर्ट भी कहते हैं? देखो जो पोर्ट्स है ना, आपको पता है इंडिया में थर्टीन मेजर पोर्ट्स हैं और बहुत से माइनर पोर्ट्स भी हैं। तो जो मेजर पोर्ट्स हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, उनकी लोकेशन क्या है, किसी मेजर पोर्ट की क्या क्वालिटी है, तो वो सब चीजें आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में पूछा है कि किस पोर्ट को हम न्यू मैंगलोर पोर्ट कहते हैं, किस मेजर पोर्ट को न्यू मैंगलोर पोर्ट कहते हैं। Is it Marmagao port, Panambur port, Kandla port और ट्यूटिकॉन पोर्ट। तो पनम्बर पोर्ट जो है उसको हम न्यू मैंगलोर पोर्ट भी कहते हैं। ये कहाँ पर है पहले आपको याद रखना है, ये कर्नाटका में है, ठीक है। देखो अगर आपको पेपर में कई बार ऐसा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि किस पोर्ट को हम यूज करते हैं आयरन ओर को एक्सपोर्ट करने के लिए, आयरन को एक्सपोर्ट करने के लिए, ठीक है, तो वो मेनली न्यू मैंगलोर पोर्ट ही आता है आंसर। क्यों आता है? देखो न्यू मैंगलोर पोर्ट कहाँ पर है? कर्नाटका में। तो आपने केजीएफ मूवी देखी होगी, ठीक है, तो आपको पता है कि वहां पर जो है केजीएफ में गोल्ड, अगर हम गोल्ड के एक्सपोर्ट करें वो भी होता है। उसके साथ यहाँ पे धारवाड़ का प्लेट्यू है, धारवाड़ का प्लेट्यू है यहाँ पर, ठीक है, कहाँ पर है ये? कर्नाटका वाले रीजन में। तो यहाँ से बहुत ज्यादा आयरन भी मिलता है और आयरन का एक्सपोर्ट भी होता है और गोल्ड का एक्सपोर्ट भी इधर से ही होता था पहले, ठीक है। अब तो हम इंडिया में इंपोर्ट करते हैं बहुत ज्यादा, बट उस टाइम पे जो है केजीएफ रीजन जो है आपको पता है कहाँ पर है, कर्नाटका में। तो आप न्यू मैंगलोर पोर्ट को आप याद रख सकते हो कहाँ पर है ये, कर्नाटका में है, और इसको पनम्बर पोर्ट भी कहते हैं। वन ऑफ थर्टीन मेजर पोर्ट्स में आता है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम मार्मगांव पोर्ट की बात करें तो ये गोवा में है, तो ये भी एक मेजर पोर्ट है इंडिया का, और ये कहाँ पर है? गोवा में है। कांडला पोर्ट जो है ये गुजरात में है, ये इंपॉर्टेंट है। कांडला पोर्ट कहाँ पर है? गुजरात में, गल्फ ऑफ कच्छ में है, ये गल्फ ऑफ कच्छ में है, गुजरात के गल्फ ऑफ कच्छ में है। और इसका एक और नाम है जो आपने याद रखना है, दीन दयाल उपाध्याय पोर्ट, दीन दयाल उपाध्याय पोर्ट, तो ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। ये एग्जाम में पूछा जाता है, किसी पोर्ट का अगर कोई दूसरा नाम है किसी फेमस पर्सनैलिटी के ऊपर रखा गया तो वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ट्यूटिकॉन पोर्ट कहाँ पर है? तमिलनाडु में, आपने याद रखना है ट्यूटिकॉन पोर्ट कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ये एक शैलो वाटर पोर्ट है, मतलब इस ये बहुत गहरा पानी नहीं है, तो लार्ज शिप यहाँ पर जो है वो पोर्ट नहीं होती है, तो स्मॉल शिप्स के लिए अच्छा है। ट्यूटिकॉन पोर्ट कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ये एक मेजर पोर्ट है और तमिलनाडु में दो और मेजर पोर्ट भी हैं, ये भी आप याद रख लेना है। चेन्नई पोर्ट, ठीक है, ये भी तमिलनाडु में है, और एन्नोर पोर्ट, ये भी तमिलनाडु में है। तो तमिलनाडु में तीन मेजर पोर्ट आते हैं।
Out of thirteen major port, तीन मेजर पोर्ट कहाँ पर आते हैं? तमिलनाडु में। चेन्नई, एन्नोर और ट्यूटिकॉन पोर्ट कहाँ पर आते हैं? तमिलनाडु में। मार्मगांव पोर्ट कहाँ पर है? गोवा में। पनम्बर पोर्ट, न्यू मैंगलोर पोर्ट को पनम्बर पोर्ट भी कहते हैं और ये कहाँ पर है? कर्नाटका में। कांदला पोर्ट गुजरात में है, गल्फ ऑफ कच्छ रीजन में, इसको दीनदयाल उपाध्याय पोर्ट भी कहते हैं। ये चीजें आपको याद रखनी है। देखो अगर आपको पोर्ट्स के रिलेटेड प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपको पोर्ट्स नहीं पता है कौन सा पोर्ट है या उसकी क्या इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंस है, अगर इस चीज में आपको प्रॉब्लम आ रही है मेजर माइनर पोर्ट में, तो कमेंट बॉक्स में लिखना, मैं इस पे एक लेक्चर ले आऊंगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Veer Savarkar international airport is located in. तो देखो Veer Savarkar international airport famous personality के ऊपर है, तो आपको पता होना चाहिए कि ये कहाँ पर है। मुंबई में है, अंडमान निकोबार आइलैंड में है, या चंडीगढ़ में है, या दिल्ली में है। तो वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट है अंडमान और निकोबार आइलैंड में। देखो इस एयरपोर्ट का एक और नाम है पोर्ट ब्लेयर पोर्ट, ठीक है, पोर्ट ब्लेयर। तो अंडमान और निकोबार की कैपिटल क्या है? पोर्ट ब्लेयर। तो ओरिजिनली इसको पोर्ट ब्लेयर पोर्ट कहते थे और बाद में इसका नाम जो है वो चेंज करके क्या रख लिया गया, अंडमान एंड निकोबार पोर्ट। ये आपने याद रखना है। मुंबई की अगर हम बात करें तो मुंबई में आपको पता है छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है मुंबई में, तो आप याद रख सकते हो छत्रपति शिवाजी इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो कहाँ पर है? मुंबई में है। चंडीगढ़ की बात करें तो शहीद भगत सिंह जी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये इंपॉर्टेंट है। शहीद भगत सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? आ, हमारे चंडीगढ़ में, ठीक है, ये आप याद है। दिल्ली में इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट, ये तो पता ही होगा, इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? दिल्ली में। देखो ये सब नाम के रिलेटेड है, फेमस पर्सनैलिटीज के नाम हैं और उनसे एसोसिएटेड एयरपोर्ट्स के नाम रखे गए और ये इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं तो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, ठीक है। अगर आपको इसका कंटेंट नहीं पता है तो ल्यूसेंट की बुक में आप जाना ट्रांसपोर्ट एंड कम्युनिकेशन वाले पार्ट में, वहां पर ना ये सारे एयरपोर्ट्स के बारे में बताया हुआ है कि कौन सा एयरपोर्ट कौन सी जगह पे है इंपॉर्टेंट एयरपोर्ट, तो वहीं से आप कवर कर सकते हो, यही सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम के लिए। Next important question is southern most port in India. सबसे साउथ वाला पोर्ट जो है इंडिया का वो कहाँ पर लोकेटेड है, ठीक है, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, केरला में या तेलंगाना में। तो इनमें से अगर हम बात करें तो साउदर्न मोस्ट पोर्ट जो है इंडिया का वो कहाँ पर होगा? तमिलनाडु में, ठीक है। तो इंडिया में सबसे साउथ में तमिलनाडु आता है। हम केरला के साथ कंफ्यूज होते हैं बट नहीं, कन्याकुमारी जो है वो तमिलनाडु में पड़ता है। और साउदर्न मोस्ट पोर्ट इंडिया का कहाँ पर है? तमिलनाडु में है। और तमिलनाडु में तीन मेजर पोर्ट है, मैं ऑलरेडी आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। एक होता है चेन्नई, एक चेन्नई पोर्ट है, एक ट्यूटिकॉन पोर्ट है और तीसरा कौन सा है? एन्नोर पोर्ट, ठीक है, एन्नोर पोर्ट। ये आपको तीनों चीजें याद रखनी। और चेन्नई पोर्ट के बारे में एक और चीज आप याद रख सकते हो, ये जो तेरह मेजर पोर्ट्स है ना हमारे, उनमें सबसे पुराना oldest port among thirteen major ports में सबसे पुराना जो है वो चेन्नई पोर्ट है। और अगर आप रेलवेज की बात करें तो अगर आपने रेलवेज के हेडक्वार्टर देखे हुए हैं, जो अठारह उसके हेडक्वार्टर्स हैं सब डिविजन्स के, अगर आप देखो तो रीजनल ऑफिस में चेन्नई जो है वो किसका हेडक्वार्टर है? साउदर्न रेलवेज का। तो साउदर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? चेन्नई में। ये भी आप याद रख सकते हो। ये भी पूछता है, बहुत बार एग्जाम में पूछता है साउदर्न का, सेंट्रल का, ईस्टर्न का, वेस्टर्न का, रेलवे का हेडक्वार्टर कहाँ पर है। तो इसके लिए भी अगर आपको नहीं समझ आ रहा है तो आप मुझे बताना, मैं कुछ ऐसा एक डायग्रामेटिकली आपको एक्सप्लेन करूंगा कि कहाँ पर किस रेलवे का हेडक्वार्टर है, साउदर्न का कहाँ है, ईस्टर्न का, वेस्टर्न का है। तो maybe it will help you to memorize these things, क्योंकि ये आपको at the end of the day याद ही करनी है फॉर your exam, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Headquarter of metro railway zone is located in. तो जो मेट्रो रेलवे जोन, देखो ऐसे बाकी सारी मेट्रोज जो है ना, जितनी भी मेट्रोज होती हैं वो सारी दिल्ली, दिल्ली मेट्रो के अंदर आती हैं, बट एक मेट्रो रेलवे जोन है, ठीक है, एक ऐसी मेट्रो है जो रेलवे के अंदर आती है, उसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? Is it New Delhi, Mumbai, Kolkata या चेन्नई? तो इसका आंसर है कोलकाता। तो जो कोलकाता में मेट्रो है ना, वो बेसिकली जिसको मेट्रो रेलवे जोन कहते हैं, वो कि-, किसके अंदर आती है? इंडियन रेलवेज के अंदर आती है। बाकी सारी मेट्रोज जो हैं सिटीज में वो सारी दिल्ली मेट्रो का पार्ट है। तो ये किसका पार्ट कहाँ पर है? मेट्रो रेलवे जोन का हेडक्वार्टर ये इंडियन रेलवे के अंदर आती है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? कोलकाता में है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट, कोलकाता में सिर्फ दिल्ली मेट्रो का नहीं, मेट्रो रेलवे जोन नहीं है, कोलकाता में और भी रेलवेज का हेडक्वार्टर है, जैसे ईस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर भी कोलकाता में है, आपने याद रखना है, ईस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर भी कोलकाता में है। और अगर हम बात करें साउथ ईस्टर्न रेलवेज का, साउथ ईस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर भी कोलकाता में है, ये भी आपने याद रखना है। जैसे साउदर्न का तमिलनाडु में है ना, साउदर्न का तमिलनाडु के चेन्नई में है साउदर्न रेलवेज का। साउथ ईस्टर्न जैसे ये हो गया ना, ये देखो ये सेंटर है, ये हो गया साउदर्न, ठीक है, ये हो गया साउथ डायरेक्शन, ये होती है ना, ये होती है नॉर्थ, ये, ये साउथ डायरेक्शन आ गई, ये ईस्ट डायरेक्शन आ गई, ये नॉर्थ डायरेक्शन आ गई, और ये कौन सी आ गई, वेस्ट डायरेक्शन, ऐसे ही होता है ना, ठीक है। तो साउदर्न का चेन्नई में है, साउथ ईस्टर्न का मतलब है यहाँ कहीं आएगा, देखो ये ईस्टर्न हो गया, ये साउदर्न हो गया, तो साउथ ईस्टर्न यहाँ कहीं आएगा, ठीक है। साउथ ईस्टर्न का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कोलकाता में है, आपने याद रखना है। उसके बाद ईस्टर्न का भी कहाँ पर है, ईस्टर्न रेलवेज का भी कहाँ पर है, कोलकाता में है, ये भी आपको याद रखना है, ठीक है। नेक्स्ट अगर हम बात करें मुंबई की बात करें तो मुंबई में भी, अ, इंपॉर्टेंट जो रेलवेज के हेडक्वार्टर्स हैं, जैसे वेस्टर्न रेलवेज, अगर हम वेस्ट वाली वेस्टर्न रेलवेज की बात करें, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुंबई। मुंबई में जो चर्च गेट है वहां पर वेस्टर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर है। और जो ये सेंट्रल रेलवेज है ना, सबसे सेंटर में सेंट्रल रेलवेज, ये भी कहाँ पर है, मुंबई में। सेंट्रल रेलवेज का हेडक्वार्टर भी कहाँ पर है, मुंबई में। मुंबई के सीएसटी जो है छत्रपति शिवाजी टर्मिनल, वहां पर क्या है, सेंट्रल रेलवेज का हेडक्वार्टर है, ठीक है। आपने याद रखना है। न्यू दिल्ली जो है, न्यू दिल्ली की बात करें वो नॉर्दर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर है। किसका है, नॉर्दर्न रेलवेज का। तो नॉर्दर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, न्यू दिल्ली में है। मेट्रो रेलवे जोन हो गया, ईस्टर्न रेलवेज हो गया, साउथ ईस्टर्न रेलवेज हो गया, इन सब का हेडक्वार्टर कहाँ पर है, कोलकाता में है। मुंबई की बात करें तो मुंबई में हमारे पास वेस्टर्न रेलवेज का हो गया और, अ, जो हमारा सेंट्रल रेलवेज है उसका भी हेडक्वार्टर कहाँ पर है, मुंबई में। चेन्नई में साउदर्न रेलवेज का हेडक्वार्टर है। देखो ऐसे आपको कंफ्यूजन हो रही होगी, समझ नहीं आ रहा होगा, बट अगर आप चाहते हो कि इस पे मैं एक डेडिकेटेड लेक्चर लाऊं एक इस टॉपिक में, और दूसरा हमारा मैंने अभी आपको टॉपिक बताया कि जो इंपॉर्टेंट मेजर पोर्ट्स हैं हमारे 13, उनकी क्या क्या क्वालिटीज हैं, या और माइनर पोर्ट्स भी जो हैं और इंटरनेशनल एयरपोर्ट, इन तीनों टॉपिक्स को अगर आप चाहते हो कंबाइन करके मैं एक लेक्चर लाऊं तो मैं आपके लिए ला सकता हूँ। कमेंट बॉक्स में जरूर मुझे, अ, मैसेज कर देना, उस आपकी जरूरत के अकॉर्डिंग मैं लेक्चर बना दूंगा। Next question is INS Vikramaditya.
Belong originally to, देखो इंडियन नेवी का पार्ट है आईएनएस विक्रमादित्य। अब क्वेश्चन में पूछा है ये ओरिजिनली किस कंट्री से बिलोंग करता है, ये इंडिया ने खुद नहीं बनाया, कहीं से लिया होगा, तो किस कंट्री से लिया है वो हमें बताना है। Is it USSR, USA, UK और फ्रांस? तो ये हमने कहाँ से लिया, ये हमने रशिया से लिया है, तो ये यूएसएसआर आ जाएगा, क्योंकि रशिया जो है initially was a part of USSR, union Soviet संघ का पार्ट था। और अगर हम बात करें रशिया की, इनिशियली रशिया ने बनाई थी एक कीव क्लास सबमरीन थी, कीव क्लास शिप थी, कीव क्लास शिप थी, सॉरी सबमरीन नहीं, कीव क्लास एक शिप बनाई थी। इसी शिप को मॉडिफाई करके क्या नाम दिया गया, एक बनाया गया विक्रमादित्य, और इसको इंडिया ने 2014 में इंडिया ने क्या किया था, परचेज करा था। कहाँ से, यूएसएसआर और we can say that Russia से परचेज करा था। तो आईएनएस विक्रमादित्य जो है वो किस कंट्री को बिलोंग करता है, रशिया को बिलोंग करता है। ऑप्शन में रशिया भी हो सकता है, ठीक है। पहले ये कीव क्लास एक शिप थी, उसको मॉडिफाई करा और एयरक्राफ्ट बनाया, उसी एयरक्राफ्ट को इंडिया ने जो है वो 2014 में खरीदा था। मैं आपको एक क्वेश्चन दे रहा हूं, आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बताना है कि इंडिया का अपना इंडिजीनियसली डेवलप्ड एयरक्राफ्ट कौन सा है, ठीक है। इंडिया ने अभी अपना एक इंडिजीनियसली डेवलप करा है एयरक्राफ्ट, आपने मुझे उसका नाम कमेंट बॉक्स में बताना है और ये भी बताना है कि उसको इंडिया ने कमीशन कब करा था, ठीक है। ये दोनों चीजें आपने मुझे कमेंट बॉक्स में बतानी है कि इंडिया का इंडिजीनियसली डेवलप्ड एयरक्राफ्ट कौन सा और उसने उसे हमें कब उस, उसको हमने कब कमीशन करा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। The name of the first artificial satellite was, तो इंडिया की जो पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट, देखो नेचुरल सैटेलाइट क्या होती है, जैसे सन के आगे पीछे, जैसे हम बात करें अर्थ के आगे पीछे मून जो है वो एक नेचुरल सैटेलाइट का काम करता है। इसी तरह हम आर्टिफिशियल सैटेलाइट जो है स्पेस में छोड़ते हैं फॉर डिफरेंट पर्पसेज, चाहे वो मिलिट्री हो, चाहे वो कम्युनिकेशन पर्पसेज के लिए, और भी डिफरेंट पर्पसेज के लिए छोड़ते हैं। तो वो जो आर्टिफिशियल सैटेलाइट है, इंडिया की पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट कौन सी थी हमें वो बताना है। ये कम्युनिकेशन का पार्ट है। Is it Bhaskar, Aryabhata, Rohini और एडुसैट? तो इंडिया की पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट थी आर्यभट्ट, ठीक है। आर्यभट्ट इसको 1975 में लॉन्च करा था, तो 19 अप्रैल ये डेट भी याद रखना, इंपॉर्टेंट डे था जिस दिन हमने अपनी पहली आर्टिफिशियल सैटेलाइट को लॉन्च करा था। तो इंडिया में कौन सी एजेंसी है जो इन सब चीजों को स्पेस रिलेटेड सैटेलाइट्स को देखता है, that is ISRO. आपको याद रखना है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, बेंगलुरु में, ये आप देख सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Message sent by computer is known as, computer के थ्रू जो हम मैसेजेस भेजते हैं उसको क्या कहते हैं, ठीक है, with the help of internet, ठीक है। Is it SMS, fax, email और टेलीग्राम? तो कंप्यूटर की हेल्प से जो हम मैसेज सेंड करते हैं इन इंटरनेट, यूजिंग इंटरनेट, उसको हम बोलते हैं ईमेल, जिसको आप बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मेल, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक मेल के थ्रू क्या करते हो आप, मैसेज को सेंड भी कर सकते हो, रिसीव कर सकते हो with the help of internet. अब यहाँ पर आप एक चीज और याद रख सकते हो कि पहली इंटरनेट सर्विसेज जो थी, पहली इंटरनेट सर्विस अगर हम बात करें इंटरनेट सर्विसेज, जो है ईमेल जिसकी अगर हम बात करें वो कौन सी थी? हॉटमेल। कौन सी थी? हॉटमेल उसका नाम था। और ये किसने बनाई थी? सबीर भाटिया ने। किसने बनाई थी? सबीर भाटिया ने। तो ये आप याद रख सकते हो, इंपॉर्टेंट है for your exam. Next question पे मूव करते हैं। When did the first passenger train started in India? तो इंडिया में सबसे पहली पैसेंजर ट्रेन कब स्टार्ट हुई थी? 1920 में, 1856 में, 1853 में और 1959 में। तो I have already explain it you, 1853 में इंडिया की पहली पैसेंजर ट्रेन स्टार्ट हुई थी, ठीक है। और ये कहाँ पर चली थी? मुंबई से थाने के बीच में, और डेट भी आप याद रख सकते हो सिक्सटीन ऑफ अप्रैल में, ठीक है। अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट रेलवेज के बारे में आपको बताता चलूं। अगर हम बात करें लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म, तो इंडिया में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कौन सा है? Longest railway platform in India. अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको आइडिया मिलेगा कि वो कहाँ पर होना चाहिए। यूपी वाले रीजन में आपको पता है रेलवे प्लेन एरिया तो बहुत ज़्यादा स्प्रेड है, तो यूपी के गोरखपुर में जो है वो लॉन्गेस्ट रेलवे प्लेटफॉर्म है गोरखपुर यूपी में, तो ये आप याद रख सकते हो। इंडिया की लॉन्गेस्ट ट्रेन, इंडिया की सबसे लंबी ट्रेन अभी रिसेंट वो बहुत न्यूज में थी, that is known as Sheshnag. कौन सी है? शेषनाग इंडिया की लॉन्गेस्ट जो है वो ट्रेन है, और इसकी लेंथ कितनी है? नियर अबाउट 2.8 किलोमीटर जो है ये लंबी ट्रेन है, ठीक है। और जो पहली बुलेट ट्रेन इंडिया में चली थी वो मुंबई से अहमदाबाद के बीच में चली थी, ये भी आपको याद रखना। तो इंपॉर्टेंट चीजें यही है कि पहली पैसेंजर ट्रेन इंडिया में कब स्टार्ट हुई थी? 16 अप्रैल 1853। फिर जैसे पहली इलेक्ट्रिकल ट्रेन कब चली थी यूजिंग इलेक्ट्रिसिटी, तो वो मैं आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, 1925 में वो चली थी। इंडिया में सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म कहाँ पर है? तो वो गोरखपुर यूपी में है। इंडिया की लॉन्गेस्ट ट्रेन कौन सी है? तो शेषनाग, नियर अबाउट 2.8 किलोमीटर। तो ये चीजें आपको याद रखनी, ठीक है। अब कुछ इंपॉर्टेंट इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं और ये कहाँ पर है ये आपको बताना है, और मैंने आपको बोला है कि ये क्वेश्चन पेपर में आता है। देखो तीन तरह के क्वेश्चंस आने की संभावना सबसे ज्यादा है इस टॉपिक में। सबसे पहला सबसे पहला अगर हमारे पास कोई रेलवेज का हेडक्वार्टर है, ठीक है, रेलवेज जो हैं, रेलवे जोन्स है ना, 18 रेलवे जोन्स हैं, उन रेलवे जोन्स का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? जैसे साउदर्न का, सेंट्रल का, ईस्टर्न का, वेस्टर्न का, नॉर्दर्न का, ऐसे पूछ लेगा, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए। उसके बाद एक क्वेश्चन यहाँ पर आ सकता है एयरपोर्ट्स के रिलेटेड। तो एयरपोर्ट डिफरेंट नाम से हैं, तो अगर कोई एयरपोर्ट है तो वो कहाँ पर है पूछ सकता है। और एयरपोर्ट अगर उसकी कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर रिलेटेड कुछ क्वालिटी है, लॉन्गेस्ट है, लार्जेस्ट है, कुछ ऐसा है, तो वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है, ये भी आपको याद रखना है। कुछ नेशनल हाईवे के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जा सकता है, जैसे लॉन्गेस्ट नेशनल हाईवे कौन सा है, एन एच फोर्टी फोर, ये भी आपको पता है, ठीक है। ईस्ट वेस्ट की बात करें, ये तो आ गया नॉर्थ साउथ में। ईस्ट वेस्ट की बात करें एन एच ट्वेंटी सेवन है, ठीक है, ये क्वेश्चन आ जाता है। तो ऐसे क्वेश्चन भी आपको रोड के रिलेटेड पूछे जा सकते हैं। एयरपोर्ट के रिलेटेड हो गया, रेलवेज के रिलेटेड, इस तरह से क्वेश्चन हो गए, ठीक है। उसके बाद पोर्ट्स के रिलेटेड, पोर्ट्स के रिलेटेड बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं, मेजर पोर्ट्स के रिलेटेड और कुछ माइनर पोर्ट्स हैं उनके रिलेटेड भी क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। तो इन चीजों पे आपको ज्यादा इंफेसाइज करना है इन दिस टॉपिक, ठीक है। Next question is Indira Gandhi international airport is located है। जो इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो कहाँ पर लोकेटेड है? Is it Hyderabad, Mumbai, Delhi, Varanasi और Pune? I have already explain it to you. Indira Gandhi international airport कहाँ पर है? दिल्ली में है, तो ये आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Kempegowda international airport is located at. Kempegowda international airport कहाँ पर है? Is it Hyderabad, Mumbai, Delhi, Bangalore और पुणे? तो इट इज इन बैंगलोर, तो ये आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Chaudhary Charan Singh international airport is located है। जो चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो कहाँ पर है? Is it Hyderabad, Mumbai, Delhi, Varanasi और लखनऊ? It is in Lucknow, तो आप लखनऊ याद रख सकते हो। चौधरी चरण सिंह इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है वो कहाँ पर है? लखनऊ पे है, ठीक है। और यहाँ पर ना कंफ्यूजन नहीं करना, लखनऊ में है, एक वाराणसी में भी है, तो इस तरह से आपको ना इन दोनों में फर्क पता होना। जैसे लाल बहादुर शास्त्री अगर आपको पूछा जाए, लाल बहादुर शास्त्री जो एयरपोर्ट है वो कहाँ पर है, तो वो वाराणसी में है, ठीक है। चौधरी चरण सिंह कहाँ पर है? लखनऊ में है। तो आपको ना ये थोड़ा बहुत इनके बीच में डिफरेंस जो है वो पता होना चाहिए, ताकि आपको एग्जाम में प्रॉब्लम ना आए। तो इसको बार बार सुनोगे, रिवाइज करोगे चीज़ों को, तो ये आपको इजिली लर्न हो जाएगा। Next is Sheikh ul Alam. Sheikh ul Alam यहाँ पर स्पेस है। शेख उल आलम जो इंटरनेशनल एयरपोर्ट है वो कहाँ पर है? नागपुर में है, श्रीनगर पे है, दिल्ली में है, बेंगलोर है, शिलोंग में है। तो कहाँ पर है? श्रीनगर में। ये एक इंपॉर्टेंट है इंटरनेशनल एयरपोर्ट, श्रीनगर में है और आपको इसके बारे में पता होना चाहिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन में मूव करते हैं। ट्यूटिकॉर्न, ट्यूटिकॉर्न है यहाँ पर। ट्यूटिकॉर्न एयरपोर्ट कहाँ पर है? तो ये इजिली आप मार्क कर सकते हो। अगर आपने मेजर पोर्ट पढ़ा हुआ है, ट्यूटिकॉर्न पोर्ट कहाँ पर है? ट्यूटिकॉर्न पोर्ट तमिलनाडु में है, तो इससे आपको पता चल जाएगा कि ट्यूटिकॉर्न एयरपोर्ट भी कहाँ पर ही होगा, तमिलनाडु पे ही होगा। तो ऐसे ना जब भी मैं आपको एक चीज़ हमेशा एक्सप्लेन करता हूँ, जब भी आप किसी एग्जाम को देने जाएं तो अपने ब्रॉड को ब्रॉड माइंड लेके जाएं, खुली हुई सोच होनी चाहिए। तुम्हें हर जो टॉपिक तुमने पढ़ा हुआ है ना वो तुम्हें वहां पर दिमाग में आना चाहिए और किसी ना किसी तरह आप एलिमिनेट करते हुए अपने आंसर तक पहुंच जाओ। ये नहीं कि सिर्फ ट्यूटिकॉर्न एयरपोर्ट अगर मैंने पढ़ा ही नहीं है तो मैं पेपर में कोशिश भी नहीं करूंगा इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने की, ऐसा नहीं है। थोड़ा अपनी नॉलेज को खोलना है, ट्यूटिकॉर्न कहाँ पर लाई करता है, किस स्टेट में लाई करता है, थोड़ा बहुत आइडिया भी मिल गया तो आप आंसर तक पहुंच सकते हो, ठीक है। और आपको एक चीज मैं बता दूं, रिस्क लाइफ में उठाना ही पड़ता है, चाहे वो कोई भी चीज़ हो। अगर आप उसमें रिस्क नहीं उठाओगे तो वो फ्रूटफुल रिजल्ट भी आने के चांसेस नहीं होते हैं। तो रिस्क उठाना पड़ेगा थोड़ा बहुत। और अगर आपको आइडिया होगा, अगर आप एक प्रोडक्टिव रिस्क उठाओगे ना, तो आपके मैक्सिमम चांस होते हैं कि वो आपका जो तुक्का है उस केस में सही लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे मूव करते हैं। Largest international airport in India. तो इंडिया में सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट कौन सा है? Is it Lal Bahadur Shastri international airport, Baba Saheb Ambedkar international airport, Kempegowda international airport, Rajiv Gandhi international airport और जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट। तो इसमें कौन सा सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट है? It is Rajiv Gandhi international airport. ये कहाँ पर है? हैदराबाद। एरिया वाइज ये सबसे बड़ा है, ठीक है, हैदराबाद में है। और ये पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट भी है। मैंने आपको बताया नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया का ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट जो है पहला, वो कहाँ पर है? सिक्किम में है। बट इंडिया की अगर हम बात करें, पहला ग्रीन फील्ड एयरपोर्ट कौन सा है? राजीव गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट। और ये कहाँ पर है? हैदराबाद। लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो मैंने अभी एक्सप्लेन किया, वाराणसी में ये है।
बाबा साहिब अंबेडकर जो है वो इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? नागपुर में है। नागपुर कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। Kempegowda international airport, I have already explain it to you, it is in Bengaluru, तो ये आप याद रख सकते हो। जयप्रकाश नारायण इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ पर है? पटना में है, तो ये भी आप याद रख सकते हो, ठीक है। ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, इनके आंसर्स मैंने यहाँ पर डाल दिए हैं और पीडीएफ हम टेलीग्राम में शेयर कर देंगे, आप ग्रुप को ज्वाइन कर लें, ठीक है, लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला हुआ है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे, अगर आप चाहते हो कुछ और इसमें क्वेश्चंस आए तो और भी क्वेश्चंस मैं ला सकता हूँ, क्योंकि अभी इसमें बहुत सारी चीज़ें हैं। और उसके बाद मैंने आपको बोला कि अगर आपको चाहिए एयरपोर्ट रिलेटेड कुछ वीडियो शीडियो तो आप मुझे बोल सकते हो, हम उस पर लेक्चर बना सकते हैं। आप प्लेलिस्ट में ज़रूर जाएँ, उसमें बहुत सारे कंटेंट पड़े हुए हैं फॉर योर एग्जाम, चाहे आप jkssb के फाइनेंस अकाउंट VLW की बात करें, एसएससी या किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो उसकी अकॉर्डिंगली आप लेक्चर देख सकते हो। और अगर आपने ना एक आपके jkssb VLW स्टूडेंट्स के लिए आपके एक सिलेबस में मेंशन है एक चीज़ कॉन्स्टिट्यूशन के रिलेटेड फैक्ट, उसके रिलेटेड ना मैंने लेक्चर्स बनाए हुए हैं POLITY वाली सीरीज में, तो आप वो लेक्चर ज़रूर देखना, उससे बाहर क्वेश्चन फ्रेम नहीं हो सकता। मैंने बहुत सारे सोर्सेज को कंपाइल करके और बहुत अच्छे वे में वहाँ पर चीज़ों को एक्सप्लेन करा है, तो आप उन लेक्चर्स को ज़रूर देखना, ठीक है। और अगर आपको चैनल में पसंद आ रहा है हमारे पढ़ाने का वे और चीज़ें, आपको कंटेंट पसंद आ रहा है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और शेयर भी करें to those who are preparing for the same. Thank you so much for watching.